Hello friends, myself Ayurveda student और आचार्य चरक का स्मरण करते हुए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम लोग Charak samhita chikitsa sthaan के टेंथ चैप्टर, जिसका नाम Apasmar chikitsa adhyaay है, उसके सबसे लास्ट टॉपिक अतत्व अभिनिवेश को पढ़ने जा रहे हैं। ओके, अतत्व अभिनिवेश से रिलेटेड कुछ पॉइंट, कुछ पॉइंट जैसे कि ये जो है चिकित्सा स्थान से पहले Charak samhita के सूत्र स्थान में महागद करके इसका जिक्र हुआ है। ओके, इससे पहले चिकित्सा स्थान से पहले चरक में ही Charak samhita के सूत्र स्थान चैप्टर नंबर 19 उसमें महागद अतत्व अभिनिवेश के बारे में जिक्र हुआ है। लेकिन वहाँ पे इन्होंने इसका जो क्या है निदान या लक्षण या चिकित्सा इनके बारे में नहीं बताया। इनका डिटेल, अ, जो है बताया हुआ चीज़ जो है वो यहाँ इस चैप्टर में है। ओके, अब अतत्व अभिनिवेश को समझते हैं कि ये है क्या। तो अतत्व अभिनिवेश सबसे पहले ये डिवाइडेड है तीन वर्ड में, अ, तत्व एंड अभिनिवेश। ओके, अ, तत्व एंड अभिनिवेश, अतत्व अभिनिवेश। अ का अर्थ होता है नहीं, नोट। तत्व का अर्थ होता है सत्य ज्ञान, जो सत्य ज्ञान नहीं है यानी कि असत्य, असत्य ज्ञान में क्या करना है, अभिनिवेश करना है, उसके लिए आग्रह करना है, हट करना है। यानी कि इस व्याधि से ग्रसित जो मनुष्य होगा, ठीक है, वो जो सत्य नहीं है उसके लिए हट करेगा, ठीक है, वो झूठे चीज़ में अपने आप को जो है बताएगा कि यही चीज़ है, यानी कि उल्टा बताने लगेगा एक तरह से कि रोगी जो है जो नित्य है उसको अनित्य बताएगा, जो अनित्य है उसको नित्य बता देगा, ऐसे ही जो हित है उसको अहित बताएगा, अहित को हित समझेगा। ओके, तो अतत्व अभिनिवेश को आचार्य चरक ने महागद बोला है, ठीक है, इस व्याधि को महागद बोला है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसमें क्या होता है कि नित्य अनित्य हित अहित, नित्य को अनित्य हित को अहित। अतत्व अभिनिवेश वर्ड क्लियर हो गया कि जो सत्य ज्ञान नहीं है यानी जो असत्य ज्ञान है उसमें अभिनिवेश करना, उसमें हट करना। ओके, और इसे महागद कहा। महागद से एक और वर्ड आता है, वो है महाव्याधि, ठीक है, इससे रिलेटेड। तो आचार्य चरक ने महाव्याधि किसे कहा है, हलीमक को कहा है। ओके, अभी जो पांडु कामला वाला जो चैप्टर है वो पढ़ोगे तो अब उसमें आ जाएगा ये वर्ड भी। तो आचार्य चरक ने महाव्याधि हलीमक को कहा है एंड महागद जो है अतत्व अभिनिवेश को कहा है। ओके, अतत्व अभिनिवेश से मिलता जुलता एक और वर्ड है, वो है विप्रत्यय। ओके, विप्रत्यय के बारे में चरक शरीर स्थान में बताया गया। ओके, चरक शरीर स्थान चैप्टर नंबर 5 श्लोक नंबर 10।
विप्रत्यय क्या है? तो विप्रत्यय के बारे में बताया है कि कार्य अकार्य, हित अहित, शुभ अशुभेषु विपरीत अभिनिवेशो विप्रत्यय। इसमें विपरीत अभिनिवेश है, इसमें जो है अतत्व अभिनिवेश है, विप्रत्यय में क्या है? विपरीत अभिनिवेश है। ओके, विपरीत चीज में हट करता है। उसमें क्या है कि कार्य अकार्य, हित अहित, शुभ अशुभ, ठीक है, इन विषयों में वो विपरीत ज्ञान करता है, विपरीत हट रखता है, तो वो हो गया विप्रत्यय। और ये क्या है? अतत्व अभिनिवेश। तो अतत्व अभिनिवेश में किस चीज़ में अभिनिवेश करता है? अतत्व में, जो सत्य ज्ञान नहीं है उसमें अभिनिवेश करता है। और विप्रत्यय में किस में अभिनिवेश करता है? तो विपरीत अभिनिवेश। ओके, विपरीता अभिनिवेशो विप्रत्यय। कार्य अकार्य, हित अहित, शुभ अशुभेषु विपरीत अभिनिवेशो विप्रत्यय। ये चरक शारीर स्थान चैप्टर फाइव श्लोक नंबर टेन में। ओके, अब अतत्व अभिनिवेश के जो निदान हैं उनको जानते हैं। तो उनके निदान में इन्होंने क्या बताया कि मलिन आहारशीलस्य वेगान प्राप्त निगृहंता। जो मलिन आहार, जो दुष्ट आहार हैं, उनके लिए जो वो अभ्यास हो गए शील, ठीक है, उनको वो लगातार डेली बेसिस पे जो व्यक्ति भोजन करते हैं, भोजन के रूप में जो दुष्ट आहार को लेते हैं, पहला। दूसरा कि वेगान प्राप्त निगृहंते, जो प्राप्त वेग, जो आए हुए वेग हैं उनका निग्रहण कर रहे हैं, उनको रोक रहे हैं, और ये जो है ये भी उनके अभ्यास में आ गया है, ठीक है। तो क्या क्या चीज़ हुआ कि जो व्यक्ति मलिन या दुष्ट आहार को लगातार सेवन कर रहे हैं, ऐसा समझ लो आप डेली बेसिस पे रेगुलर फ्रिक्वेंटली सेवन कर रहे हैं, और साथ साथ जो प्राप्त वेग, आए हुए वेग हैं उनका निग्रहण कर रहे हैं, तो ये हो गए इनके निदान, ठीक है। ये बी एच यू में आया हुआ है। इसके अलावा और भी कुछ निदान हैं, जैसे कि शीत, उष्ण, स्निग्ध, रुक्ष, ठीक है, इन भोजन का जो है वो सेवन करते हैं, अधिक मात्रा में सेवन करते हैं। ओके, तो इन सभी के वजह से क्या होता है कि दोष प्रकोपित हो जाता है। ओके, वातादि जो भी दोष हैं वो सब प्रकोपित होगा, प्रकोपित होकर के वो रज को और, और मोह जो है इनसे आवृत, जो आत्मा को आवृत कर लेते हैं, जिसके वजह से आगे जो भी संप्राप्ति में जो इन्होंने दिया ना, हृदयम समुपाश्रित्यम मनोबुद्धि वह सिरा। ओके, सो इसमें क्या होता है कि दो सिरा है, मनोवह और बुद्धि वह सिरा। ओके, तो ओवरऑल जो निदान सेवन किए हैं उसके वजह से दोष कुपित हुआ, ये तो क्लियर है, किसी का भी संप्राप्ति आप बनाओगे तो ऐसा ही लिखोगे, निदान सेवन किए दोष कुपित हुआ। दोष कुपित होता है, यहाँ पे मानसिक व्याधि है तो दोष जो वातादि दोष के साथ साथ जो रजतम, ये सभी दोष भी प्रकोपित होंगे। वे प्रकोपित होकर के फिर जाएंगे कहाँ, तो किसी न किसी सिरा या स्रोतस में जाएंगे।
तो सो यहाँ पे जो सिरा है वो दो है, मनोवह सिरा एंड बुद्धिवह सिरा। ओके, मनोवह एंड बुद्धिवह सिरा, इन दोनों सिरा में जाएंगे। वहाँ से जाने के बाद हृदय में जाएंगे, हृदय को आवृत करेंगे, हृदय को दूषित करके फाइनली जो है इन सिराओं में अपना वो स्थान बना लेते हैं। ओके, तो यही इनका संप्राप्ति है, जिसके वजह से क्या होता है कि रजतम दोष और प्रकोपित होता है। प्रकोपित होने की वजह से जो उनका बुद्धि विषम हो जाता है, विषमा कुरुते बुद्धि, उसका बुद्धि विषम रूप से काम करने लगता है, उसकी जो ज्ञान है विषम रूप से करने लगता है। क्या करने लगता है? तो नित्य अनित्य हित अहित, नित्य को अनित्य, अनित्य को नित्य, ऐसे हित को अहित और अहित को हित कहने लगता है। ठीक है, ऐसा समझने लगता है। तो इसी व्याधि को क्या कहते हैं? अतत्व अभिनिवेश। एंड तमाहु आपता महागदम, और इसे आप्त पुरुष क्या कहते हैं? महागद कहते हैं। ओके, तो अतत्व अभिनिवेश को महागद कहते हैं। इसके निदान संप्राप्ति क्लियर है कि मलिन आहार शीलस्य वेगान प्राप्त निगृहंत, इन सभी की वजह से दोष प्रकोपित होते हैं। वो दोष कहाँ जाएंगे? तो मनोवह बुद्धिवह सिरा में जाएंगे, फिर हृदय में जाएंगे, हृदय को दूषित करेंगे और फाइनली इस सिरा में अपना स्थान बनाएंगे। रजतम दोष जो है जाकर के बुद्धि को जो विषम रूप से काम करने लगेगा, उन दोषों के प्रकोपित होने के वजह से, जिसके कारण मनुष्य नित्य को अनित्य, हित को हित समझने लगेगा, जिसे अतत्व अभिनिवेश कहते हैं और आप्त पुरुष इसे ही महागद कहते हैं। ओके, अब जो है तत्व अभिनिवेश की चिकित्सा सूत्र की बात करते हैं। मेनली चिकित्सा की बात करते हैं, जो पहला श्लोक है वो चिकित्सा सूत्र है इसका। ओके, तो इनकी चिकित्सा में इन्होंने क्या बताया है कि स्नेहो स्वेदो उपपन्नम तम संशोध्य वमनादेवी कृत संसर्जनम मेध्य अन्नपाने उपाचरे। ओके, सिंपल है, आप ऐसे समझो कि कोई भी प्रोसेस करते हैं तो उसमें पूर्व कर्म होते हैं, ओके, then प्रधान कर्म एंड उसके पश्चात पश्चात कर्म, यही होते हैं ना, सॉरी पश्चात कर्म। तो पूर्व कर्म, प्रधान कर्म एंड पश्चात कर्म। पूर्व कर्म में क्या आते हैं? स्नेहन, स्वेदन। ओके, प्रधान कर्म में क्या आते हैं? जो पंचकर्म है, वमन, विरेचन, ये सभी, तो वमन आदि पंचकर्म। एंड पश्चात कर्म में क्या करते हैं? संसर्जन कर्म। तो इन्होंने उन्हीं चीज़ों को जो श्लोक फॉर्म में दिया है कि स्नेहो स्वेदो उपपन्नम, सबसे पहले स्नेहन स्वेदन करना यानी पूर्व कर्म, उसके पश्चात क्या करना है? तम संशोधयो वमन आदि भी, उसके बाद संशोधन करना है। संशोधन कर्म यानी वमन आदि जो भी कर्म है वो हो गया प्रधान कर्म। Then कृत संसर्जनम, और उसके बाद जो है संसर्जन आदि कर्म यानी पश्चात कर्म करना है। ओके, तो यही है पूर्व प्रधान एंड पश्चात कर्म। सबसे पहले स्नेहन स्वेदन करना है, उसके बाद जो है संशोधन यानी वमन आदि कर्म करना है, और फाइनली जो है संसर्जन कर्म करना है। उसके बाद क्या करना है इसमें? तो मेध्य अन्नपाने उपाचरित, और उसके पश्चात फाइनली मेध्य अन्नपान, जो मेधा शक्ति बढ़ाने वाले अन्नपान है उसका सेवन करना है। ये क्यों आया? तो अतत्व अभिनिवेश क्या है? मानसिक व्याधि, ठीक है। इसमें जो है इसकी बुद्धि जो विषम रूप से काम करने लगता है, ऐसा ही हुआ था ना।
सो उसके लिए क्या करना है, उसको मेधा बढ़ाने वाली, मेध्य शक्ति को बढ़ाने वाले ही अन्न पान आहार विहार ये सब देना है। ओके, विहार क्या होगा, अन्न पान आहार मेनली। ओके, नेक्स्ट क्या करना है इसके चिकित्सा में, तो ब्राह्मी स्वरस युक्त ब्राह्मी घृत, ठीक है, ब्राह्मी घृत जो ब्राह्मी स्वरस को मिला करके बनाया गया है उसको जो है पंचगव्य घृत के साथ देना है। ये दोनों जो आपको अपस्मार के चिकित्सा में भी ये योग आए हुए हैं, ये देना है। Then शंख पुष्पी एंड मेध्य रसायन का सेवन करना है। ओके, तो यहाँ पे आप जो है मेनली देख रहे होंगे कि मेध्य रसायन, शंख पुष्पी इन सभी को बार बार ले रहा है, क्योंकि ये मेनली क्या है, मानसिक व्याधि है और इसमें जो है रसायन में का भी जो है प्रयोग करना है, साथ साथ जो मेधा शक्ति को भी बढ़ाना है। और मेध्य रसायन का श्लोक आपको याद ही होगा, जो मंडूक पर्णी स्वरस प्रयोज्य क्षीरेण यष्टि मधुकश्च चूर्णम रसो गुडुच्यास्तु समूल पुष्प कल्कय प्रयोज्य खलु शंख पुष्प। तो मेध्य रसायन में भी जो मेनली क्या था, शंख पुष्पी, मंडूक पर्णी स्वरस, गुरुचि स्वरस, ये सब था ना, तो यष्टि मधुचूर्ण ये सब थे। तो इन सभी का भी जो प्रयोग यहाँ पे किया है। ओके, एंड नेक्स्ट चिकित्सा में इन्होंने क्या किया है, आश्वासन क्रिया किया। सो, आश्वासन क्रिया में ऐसे मित्र वर्ग आएंगे, संयोजी यु, ऐसे मित्र वर्ग आएंगे जो क्या करेंगे, इसको विज्ञान, धैर्य, स्मृति, समाधि इन सभी से युक्त करेंगे। इसमें मेनली क्या है, ये सभी खत्म हो जाता है ना, अतत्व होने लगता है, अतत्व अभिनिवेश करता है, उन्हें हटा करके जो है इसको जो है ट्रू नॉलेज दिखाने वाले जो आप पुरुष या ऐसे मित्र वर्ग हो जो उन्हें विज्ञान, धैर्य, स्मृति, समाधि इन सभी चीज़ों से युक्त करे, वो आएंगे, वो उन्हें आश्वासन देंगे। ओके, नेक्स्ट जो है इनके पांच योग का बात किया इन्होंने इनके चिकित्सा में। एक योग तो हो गया कि लहसुन के साथ तेल, तेल में कुछ नहीं कहा तो तिल का तेल, then शतावरी कल्क के साथ दूध का सेवन, एंड जो बचे तीन हैं इन तीनों का मधु के साथ सेवन, जैसे ब्राह्मी स्वरस का मधु के साथ, कुश स्वरस का मधु के साथ, वचा का मधु के साथ सेवन करना है। तो ये हो गया अपस्मार के चिकित्सा योग। ओके, इसमें एक चिकित्सा सूत्र हो गया, स्नेह स्वेदो उपन्नम तम संशोध्य वमन आदि भी कृत्सर्जनम मेध्य अन्नपानीय उपाचार्य, then पंचगव्य ब्राह्मी स्वरस वाला, then शंख पुष्पी मेध्य रस एंड आश्वासन, एंड फाइनली पांच योग। पांच योग में क्या क्या है, L T, S D and Brahmi, कुष्ठ, वचा का मधु। ओके, नेक्स्ट अपस्मार के बारे में ये बताया है कि अपस्मार चीरकारी कृतास्पद, अपस्मार जो है चीरकारी रोग है, क्रोनिक डिजीज है, साथ साथ कृतास्पद रोग है। कृतास्पद रोग कहने का मतलब कि ये रोग जो है अपना आश्रय शरीर में बहुत ही दृढ़ता से बनाने वाला होता है, ठीक है, जल्दी हटने वाला नहीं होता है, इतनी दृढ़ता से अपने आश्रय शरीर में बना लेता है। सो चीरकारिक एंड कृतास्पद रोग है, जिसके कारण इसको ट्रीटमेंट करना जो है काफ़ी डिफिकल्ट होता है, इसलिए ये दुष्चिकित्सीय रोग है। सो अपस्मार क्या हो गया, दुष्चिकित्सीय रोग है, दुष्चिकित्सीय ही अपस्मार चीरकारी कृतास्पद। चीरकारी क्रोनिक डिजीज है ना, कृतास्पद रोग है, इसलिए इनका ट्रीटमेंट जो है वेरी डिफिकल्ट होता है, असाध्य नहीं है, यह दुष्चिकित्सीय, डिफिकल्ट टू ट्रीट। ओके, सो, इसके चिकित्सा में इन्होंने स्पेशली मेंशन किया है कि प्रायः रसायन प्रयोग करना इन सभी कारणों के वजह से। ओके, क्योंकि अपस्मार में एक तो अपस्मार हो गई या तत्व अभिनिवेश, दोनों में ही ये चीज़। इसमें मेनली स्मृति में विकृति हो जाती है, है ना, और जो है डिफ़िकल्ट ट्रीटेबल है, तो एक बार में तो दवाई दे के ठीक होगा नहीं, तो इसको लंबे टाइम तक रसायन का प्रयोग सेवन किया जाता है। सो रसायन प्रयोग सेवन करना। ओके, रसायन में भी जैसे कि मेद्य रसायन हो गया ना, इनका सेवन करना। नेक्स्ट है कि उन्माद एंड अपस्मार रोगी। ओके, यहाँ पे ये रसायन का प्रयोग सिर्फ इनमें क्या कहते हैं अतत्व अभिनिवेश में नहीं, अपस्मार में भी करना है। ओके, आगे जो है उन्माद के साथ अपस्मार रोगी के लिए एक पॉइंट है कि जल अग्नि द्रुम शैलेभ्यो विस्मेभ्यः च तम सदा रक्षितुम। सो उन्माद और अपस्मार के रोगी को कुछ चीज़ है जिनसे रक्षा करना, वहाँ नहीं जाने देना अकेले, ये बताया गया। वो कौन कौन से जगह हैं, तो जल, जलाशय वाले जगह पे जहाँ अग्नि जल रहे हो, जो द्रुम जो बड़े बड़े वृक्ष हैं या शैल पर्वत हैं, ठीक है, जो विषम स्थान है जैसे ऊंचा नीचा ऐसा जगह है, ठीक है, उन सभी जगहों से रक्षा करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है, मेनली अटैक आता है अचानक से, अटैक आने के बाद उसे संभलने का टाइम नहीं रहता है, तो वो यदि आप पानी में ही जलाशय में ही गिर गया तो डूब के मर जाएगा, अग्नि में जल के मर जाएगा, पहाड़ पर से भी गिर सकता है। सो इन सभी जगहों से इनकी रक्षा करनी चाहिए उन्माद एंड अपस्मार रोगी के लिए। ओके, सो आज के सेशन में इतना ही। इसके साथ ही Apasmar chikitsa जो अध्याय है वो समाप्त होता है। आप इसके साथ साथ जो अपने टेक्स्ट बुक को ज़रूर पढ़ें एंड किसी भी तरह का सजेशन देना हो या कुछ इंक्वायरी हो तो आप उसके लिए कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर सकते हैं। एंड पीडीएफ चाहिए हो तो उसके लिए भी आप कमेंट करें या मैसेज करें, मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। Thanks for watching and have a nice day.